साथियो सभी को नमस्कार आज एक बार फिर सु आगाता है आपका नालंदा ओनलाइन क्लासिस के इस यूटूब प्लेटफर्म पर इस कक्छा में जो हमारी स्रीच चल लए है अर्थसास्त के अंतरगत हम कुछ कुछनों को डिसकस करते हैं जो आने वाली जो पृतियोगी परिक्छाएं हैं जिसमें उत्तरप्रदेश पुलिस या एससी की कोई भी परिक्छा या भी हाल ही में जो रेलवे की वेकंसी आई है उनमें ये कक्छा क्या होगी बहुत ही महत्पूर्ण सिद्ध होगी तो आई ये स्टार्ट करते हैं आज की चुड़ा हुआ है पहला ओप्सनों है किरसी चैत्र अग्रिकर्टर सेक्टर दूसरा और दोवीविख छेत्र ठीक है तीसरा उप्सन सेवा चैत्र सर्वीस अप्टर और चोत्या उप्सन है इनमें से कोई नहीं अगर इस कुष्ट्टिन की हम इसका आंसर की बात करें तो इ इतने शेक्कम क्ठेटर शुंघ कर्ण हां करफ अधार अधार की कि अ beats चेटर स्कूंघ या चेतल वह बोल सकते हो कोई दिक्कत नहीं चेत्र या स्ट अंग्रे जीम कि त्रेस्ट cambiar up अधाल आ जाता तीन सेटरों में ठीक फिस में एक चे घो ता अर्थवभस्ठा का उसको बोलते हैं प्रात्मीक चेतर रात्मीक चेटर सी एक द्धूट्यक शेतर सेकंड्रीड अधूत्यक खेत्र आप एक क्षेतर होता तृत्यक खेतर आ तर्शरी सेक्टर कीचि थे अब यह आती है बात है कि इस में धाया कौन कौत से प्राइमरी को दीक हो सी तो इसमें ञचने सिंद वार्निस्ट समय कर गया है इसका अगनाम गिशने दूत्यक्षेत्र की बात कराएं तो कि इसका एक नाम एंग प। शहटर यह वेझ है तो वेज़ातstr आफ है और त्रत्रा चार को हम रबुह श्यक्टर के नाम से जानते हैं सर्वी सेक्टर छेथर तर्टेक ल doing क्या बोलते हैं से अरृवा यादार रहता भलते परात्मिक और दूसरे में और भोऌ क्या content सेवा सर्विस सेक्टर अब इसमें क्या क्या चीजे सामिल आती है जो इकोनोमी का अर्थवश्था का प्रात्मिक सेक्टर होता है उसमें जितने भी प्रकृतिक चीजें होती है जो हमें प्रकृति ने उपहार स्वरुप दी है वो सभी इसमें सामिल करी जाती है यानि जो प् वन या वान की ठीक है ना फोरेश्ट इशी में आते हैं इशी में देखो वनों से लकडी प्राप्त हो तो वह किसका प्रात्विक शेत्र में आएगा किर्सी से कोई भी प्रोड़क्ट प्राप्त होता गैहूं मक्का चाबल वो क्या है सब अग्रिकल्चर किसमें प्रात्विक नमत भी प्रद्ध के सुखें, या धर्ति के अंदर से कह निकालें, सो न, तो यह भी सब क्या किशम आता खननवी, प्राजमीक शेत्र में, इसी प्रद्ध में और क्या आता, मचली पालन, मचली पालन, यह पूचा जाता है, important यह तो कई भार पूचा गया है लिए ठीक है, कि मचली पालन किसमे आगा, क्योंकि मचलियां भी पिरकृति की देन है, मनुष्य विनको पालता जरूर है, परन्तो देन किसकी है, परत्वी की, तो वो भी किसमे सामिल होती है, प्रात्मिक शेत्र में, ठीक है, दूसरा, ओधोगिक शेत्र में क्या आती है, ठीक है, ओधोगिक कोई भी वस्टु जिसका निर्माण किया जाएगा मैनुफ्यक्षिरिंग इसको मैनुफ्यक्षिरिंग सेक्टर बोलते हैं वी निर्मान छेत्र वी निर्मित वस्तु में इसमाएंगी जिनका निर्मान करा जाएगा और ये निर्मान जो होगा जो प्रात्मिक छेत्र की वस्तु उनी से इसका निर्मान होगा ठीक है जो दृत्तिक छेत्र की वस्तु का निर्मान होगा वो इसी से होगा जैसे प्रात्म कि अभर आको में आतिए यह भेट सेट आदिया आड़े से ब्रेड बना दो थिकते ना आजब आड़े से समोसा बना गैर दो मैंटा बना के उसका तो वो किसमें आ गया ओधोगिक शेत्र में वी निर्मित बस्तुमेशी में आती है यानि निर्मान शेत्र मैनूफेक्चरिंग वाले मैनूफेक्चरिंग सेक्टर सर्वी सक्टर आप अब बोल सक्ते हो ठीक है तीसरा सेवाचे छतर सेवाचे जाए विस को utra कीस्ट सर्वी स्क्रेथ कारी का यह कोचिंग इंस्ट्वी चलाँ अ लोगों को सेवा देना उसके बदले का लेते हैं पैसे लेते हैं इसी परिकार से जो रेस्टोरेंट में आप खाना खाने जाए, तो रेस्टोरान्ट वाला आपको खाना खिलाता है, हो भी क्या चला हुँ. एक सरविस सेक्टर में involve है, रेस्ट वाला भी, वो भी सेवा दे रहा, उसके बदल आपसे पैसे लेता है, ठीक है? तो इसमें बहुत चीज़ा शामिल होती है जैसे कि परिवेहन अगर आप यात्रे कर्रे रोड़्वेजवस में कर्रहे हो या कोई भी प्रआपट गाड़ी में कर रहे हो तो परिवहन स्थार भी को इसमें आता कि स्टिर है ब मुईऽ है संचार ठीक है यानि मोबाले इसी में आपका क्या कोचिंग सेंटर भी लिख सकते हो कोचिंग सेंटर रेस्टोरेंट रेस्टोरेंट ठीक है तो यह ऐसा नहीं कि रटना है अनुमान लगा लेना ठीक है ना जो सेवा देता है जैसे बैंकिंग भी बेंक वाले भी क्या कराते हैं हमको सेवा उपलफ कराते हैं ठीक है तो बैंकिंग भी किसमें आएगी तीसरे चेत्र में आएगी तो जो भी किसी प्रकार की सेवा देता है वो सेवा चेत्र में आता है ठीक है बहुत इंपोटेंट है याद रख लेना पहले में कौन से में एग अमरी सेक्टर में आ गया उससे आटा बनाया या समोसे निर्वान कर लिए उससे या कोई भी प्रोड़क्ट और बना दिया या ब्रेड बना दिया उसको क्या कर दिया उसको बना दिया तो वह दोगी चेत्र में और उसको पैकिन करके फिर पैक कर दिया उसको ठीक न तो जब करा गया उसको और फिर उसको बेचा गया दुकनदार के दवारा ठीक है ना जैसे आशिरवाद के कर थेला ता तो वो भी एक प्रकार की किस सेक्टर में जायेगा सेवा छेत्र में ठीक करें तो यहां तक शमझ में आया ये बाते आप देखो एक क्षण यह आता कि भारती अर् तो अगर कुछ्चन यह पूछे हैं आप से ठीक है कि सबसे यादा योगदान भारते जीडीप में इंडियन जीडीप या भारते रत्वश्ट वेस्टा में किस चेत्र का रहता है तो आंसर दोगे तिरते चेत्र का सोरी हाँ सही बोले हूं तिरते चेत्र का सबसे अधिक सबसे अधिक योगदान और इंट्रेस्टिंग बात यह है योगदान तो जीडीप में इसका सबसे अधिक है ठीक है ना परन्तु इसमें व्यक्ति कम सलगने है ठीक है ना कम सलगने है वही किर्सी चेत्र देखो इसका योगदान भारते रस्तवश्टा में 50 परसेंट से फिप्टी परसेंट यह डाटा है ठीक है और योगदान इसका 15-16 परसेंट के आसपास ही रहता जीडीपी में ठीक है ना तो सब से कम योगदान कोंसे चेत्र का रहता इसका और यह मद्ध्य में आता ठीक है दोनों की द्रिष्टी से योगदान में भी और जो व्यक्ति कुछ ले यह नहीं बताया बाकी तो उनका नाम है प्रसासनिक सेवा है लिखने की भी जरूत नहीं आप देखो सवाल कई बार एक्जम में यह यह आता कि भारते अर्थ में पुस्ता में किस चेत्र का योगदान सब से अब्धिक है डाटा कभी-कभी पूचाएगा ठीक है तर नहीं पूछाएगा वह ज मैसे टीसे चेत्र का योगदान सबसे अधिक है सब्सेख्यं कौन से चेत्र का और समसे अधिक व्यक्ति किस में लगें में किसी चेत्र में तो यह 3 छे थे ठीक है नहीं और इनको discussion को देखेंघींगी ठीक है अगला जो question है आज का दूसरा question ग्रेसम का नियम किस से संब्दित है यह भी अर्थसाष्ट का एक बहुत normal सा question है जिसको बार बार परिक्षा हम पूछ रहता है SSC ने इसको कई बार पूछा है ग्रेसम का नियम किस से संब्दित है तो पहला option है खाद बस्दूओं से दूसरा option मुद्रा से तीसरा option कर से चोतरा option banking से ठीक है तो अगर हम ग्रेसम के नियम की बात करने तो इसका सही on-sher क्या जाएगा मुद्रा किस संब्दित है यह मुद्रा से देखें के नियम क्या का को आको माहीं कि का केता ही ठीक है ठीक है झाय वघ छ को ग्रेसम में своan अर्थ शॉश्च्षी हुए हैं उन्होंने मुद्रा भी देंजेए नीरी था वो कहते हैं कि अगर अर्थ विवस्ता में बुरी मुद्रा और अच्छी मुद्रा एक साथ प्रिचलन में हैं अर्थ विवस्ता में बुरी मुद्रा और अच्छी मुद्रा बुरी मुद्रा वे अच्छी मुद्रा एक साथ क्या है प्रिचलन में है ठीक है या बाजार में भी बोल सकते हो तो बाहर कर देंगे यागी डोमिनेट कर देंगी किसको अच्छी मुद्रा को ठीक है देखो इसको एक सिंपल नॉर्मल से उधान से हम समझेंगे हलां कि यह से सम्मंदित तो है नहीं फिर भी समझने के लिए बहुत अच्छा है देखो अगर आपके पास ही दो नोट है और दोनो तुम्हें कुछ समान खरीदना तो मानव वहार मानव की भित्रत यह होती है कि फिर भी मानव कौन से नोट को देंगे हम पुराने वाले को नए वाले को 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 कि को अपनी जेम में राखेंगे जैसे ऐसे राखेंगे कि यह जितने देर पास रहे ठीक है अच्छी पिलिंग आ पुराने नोट है तो हमेशा तुम कौन सा नोट दोगे पुराने नोट तो उस जो बुरी मुद्रा थे उसने अच्छी मुद्रा को डॉमिनेट कर दिया एक और नॉर्मल समझना बुरी मुद्रा मान लेना कि तुमाले पास नकली नोट है और एक असली नोट है तो हमेशा विगने तुम पहला कोशिश किसको करो हяться नहीं की नकली वाले नोटको ठीक है समझने के साफ यह ग्रेशन का नियम ये मुदरा से सम्बंदुत ये कई वार सवाल पारा ठीक है कि बुरी मुदरा हमेशा से अच्छी मुदरा को मार्कराइश धाइए यह तो यह तो ये अने घ्षादवस्टूहों से, इस को अभी एसे किलास में हम स然后 कर लेंगे, खादवस्टूughter do अभी किलास में, एँ चर्चकुर कर लेंगे खाद बास्तूहोंसे सब्ढ़न से विए अक खाने वालीचीजों पर खरकी से सब्ढ़न तो ऑख्रों左右 गया भोल दो इसको हम एंजिल का नियम भी बोल दें, क्या बोलते हैं, एंजिल, एंजिल का नियम, नियम, या इसको एंजिल का वकर्व, वकर के नाम से भी आजाता है, कर्व के नाम से, ठीक है, टेंशन नी लेना, बैस समझ लेना, और बिल्कुर सवाल बिल्कुर सिंपल आएगा, यह कई बार तो खाध्वस्तूं से देखो और ऐंजिल महोदे क्या कहते है यह कोई भी वैक्ति या कोई परिवार है जैसे जैसे उसकी निकम बढ़ती जाती यह उसकी I खाद दे वस्तूओं से ठीक है और मैंने आपको बताए दिया जैसे जैसे किसी व्यक्ति या परिवार की आये में व्रद्धी होती चली जाती है वैसे वैसे ही उसका भोजन पर से खर्च का हो जाता प्रतिसत में कम हो जाता एक एक्जम्पल से समझने इसको भी यह भी एक्ज 1100 रुपे ठीका है और वह भोजन पर खर्च कितने करता वह सपोज मान लेना कि 20 रुपे का भोजन कर लेता जिन में कितने रुपे का भोजन कर लेताक्री का वीश रूपे का तो उसने अपनी आयका कितना परसेंट 20 पर ने यही व्यक्ति है या ऐसे मानना यही इसको ही मान लेना फिर अगर इसकी आये में व्रद्धी हो गई और यह सपोज एक हजार रुपे परड़े का कवाने लग जाए कितना एक हजार रुपे दूसरा व्यक्ति भी मान सकते हो कोई ऐसा हो नहीं समझने के लिए इस तो अब यही व्यक्ति जब एक हजार रुपे परड़े कवाएगा तो यह खाएगा तो भोजन नी तो भोजन ऐसा हो सकता कि पहले यह दालोटी खाता हो अमटर पनीर खा लेगा यह नोन वेजेटेरियन है तो चिकन यह अमटर न खा सकता ठीक है और भी खा सकता है उसकी च्छा पर समटनेंड़े का यह निर्वान थे खेंट है तो फिर वो मान लेना याइख के भी सिजगता है सो रुपय का खाना छालेगा कितने रुपय का कि यह लिखना कि उसने सो रुपे का खाना खा लिया अब ठीक है तो पहले वो 20% कर्च कर रहा था और सो कितना 1000 का 10% तो पहले वो 20% कर खर्च करता था भोजन पर अब कितना कर रहा 10% इससे एक और बात निकल के आती है एक और बात देखो निकल के आती है इसी किस से एंजिल के वकर से एंजिल के नियम से आती है एक बात निकल के कि गरिवों का अधिक्तम वैतों भोजन पर ही खर्च हो जाता है, जिनकी आए कम होती है, ऐसे वैक्तेयों का अधिक्तम खर्च किसका होता? भोजन का, ठीक है, तो ये एंजिल वकर था, इसको देखो, वकर के माद्यम से भी हम देख सकते हैं, नोट कलो पहले इसको, graph के माधियम से देखें अगर देखो यह सवाल पूछे जाते हैं exam में तो याद कर लेना इनको अच्छे से समझ लेना देखो अगर वक्र के रूप में देखें तो भोजन पर खर्च दल लिख लो भोजन पर खर्च भोजन का मतलब खाने पीने पर खर्च आप इसका वक्र हम बनाकर समझे यह तो आय यहाँ पर ऐसे हैजवार गार शीया झाने अपा गोगी तो आप यहाँ पर देखवार चरहा है इसका पर और अप्ट तो दो इसको आए तो भोजन पर गाए कम है तो भोजन पर करच्च के का है कम ठीक है तो इस वक्र के रूप में भी इसको ऐसे हम समझ सकते ही वक्र वैसा पूछा नहीं जाएगा फिर भी समझने के लिए है कि आये में व्रद्धी करें कि जब आये अधिक होगी तो भोजन पर कर्च इदर से आ गया है कम ठीक है और अगर आये कम है आये सवरी अधिक है पर भोजन पर कर्च हो जाता कम हो जाता ठीक है तो आप देखो नेश्ट इसी में बात करेंगे हम इसी में एक option और दिया लेफर यहवाला कर से तो एक हम लेफर वक्र की भी चर्च इसी किलास में करेंगे लो लोफर बक्र जिसको बोलते हैं लेफर यह लोपर वर तो तो इससे कौनसा वाला सम्दित हो गया? Angel. इससे कौनसा मुद्रा से? Great Sum. और इससे एक सम्दित है Leper Hakk. क्या है? Leafericio. यह कभी लोफर की नाम से भी आजाता है. ellofer या Leafer 30 या Laafer 20 जो भी एक्जाम में दे कोई जादे इसकी TENSION मातले not. तो इसमें देखो लेफर महोटे क्या बताते हैं जो लेफर वक्र है वो करकी दर और किसमें राजस्व मैं संबन्द बताता पहले तो यह पॉइंट लगना राजस्व यानि इनकम जितने रेवेन्यू प्राप्थ होता और कर मतल्स तो रेवेन्यू और किसके क्योंदऴ संबंध दर साथ आए रेवेन्यू और время और टैक्स करें कि मद्दै संबन्द को दर साथा कोन सा बक्र लेफर वक्र इसमें क्या तो एक सीमा तक तो हमें राजसु की अधिक प्राप्ति होती है ठीक है ना यानि अगर हम करकी दर बढ़ाते चले जाएंगे तो एक सीमा ऐसी आएगी वहां तक तो हमें राजसु जो है पैसे ठीक ठाक इंकम प्राप्त होगी परंतु उससे पार जाने पर अगर तुम बढ़ इनका सिध्धन्त क्या है कि अगर तुम किसको बढ़ाते चले जाओगे किसको करकी दर को यह बढ़ाते चले गए तो राजसुभ भी बढ़ता चला जाएगा एक सीमा तक राजसुभ बढ़ गया परन्तु अब जब तुम बार-बार ही बढ़ाते जाओगे और उस करकी दर को तो बढ़ाते जाओगे तो फिर किसमे राजस्व में भी क्या आने लगेगी गिरावट आने लगेगी राजस्व में लगेगी गिरावट इसका मतलब यह समझें कि करकी दर क्या रखनी चाहिए एक मध्यम यानि गोतम बुद्ध की तरीके का मध्यम वाला रास्ता अपनाने और उसकी 0安 drag budget चाहिँ जीए और करकी दर यादा होनी चाहिए एक्जांबल से अगर हम ऐसे समयें ऐसे होता क्यूं था मिелित होते होती है कोई विद्र का माता इंकलित की ने इसकी तो रुपे और उसको टेक्स के रूप में प्रारम में टेक्स किदर कितनी थी 5 पर सेंट कि इतनी थी 5% थी फिर सरकार ने दर बढ़ा दी सब्सक्राइब 10% कर दी तो पहले 5 रुपए वसूल लेती थी तरकार उससे फिर 10 रुपए ले लगी फिर करकी दर बढ़ा दी पंद्रे तब तक भी वह देता रहा कर फिर सरकार ने टैस्की दर कितने कर दी 20% कर दी ठीक है के 100 रुपए में से 20 रुपए हमें दो गए तो उस समय इंसान फिर कर की चोरी कैसे करी जाए कर ना देना पड़ा इसके उपाय सोचने लगता और फिर कर देता नहीं है इंकम टैक्स चोरी जिसको बोला जाता ठीक है ना तो यही है किसका कथन लेफर महोदे का तो यह तीनों कॉंसेप्ट आप किलियर कर लेना कौन-कौन से ग्रेसम का नियम जो मुद्रा से संबन देता एंजिल का नियम जो खाने पीने वाली वस्तों से संबन देता है और तीस इड्डा का मुख्याले कहां पर रगए यह भी कई बार एक्जाम में सीता सीता सवाल आता कुछ संस्था ऐसी है जिनके मुख्याले पुछ थे इड्डा हो गया राष्ट-े-ग्रामीड विकास बैंक हो गया तुमारा नाबार्ड हो गया ठीक है सीड़ी हो गया तो बहुत यह बार बार परिक्षा में घुमते रहते हैं सवाल तो इसके उप्शन है इड्डा का पहला नई दिल्ली दूसरा कोलकाता तीसरा हैदराबाद ठीक है छोथा नागपूर यह चार उप्शन है फिने था काम लिशके कि रहते हैं तो सीधा याद रखने के इसाभ से इसका मुख्षाल ले कांपर हैं हधरबाद कई लए एक्जाम में सवाल आता ह है हधरबाद तेलंगहणा में इसका मुख्षाल है अगर इड्डा की हम बात करें अब हमें पता होने चाहरी ड Bowl तो सबसे पहले इंडा कि देखो फुल कि अगर मैं इंग्लीज इन बात करें से फूंटी तो इंसॉरेंस इंसॉरेंस और अरेन्स ईंस्वेश्ञ रैगुलाट्री Regulatory Development Authority of India Authority of India जैखो कभी कभी इसे भी लिखा आ सकता इस नाम से भी आई बाद में भी लिखा आ सकता ठीक है तो जादे करिफूज मत हो ना, हिंदी में इसकी फुलपॉम बैठती है, वो बीमा वी नियामक, वी नियामक, विकास प्राधी करान, ठीक है, सबसे पहले हमको देखो यह मालूम होना चाहिए, कि है क्या, एड़ा है क्या, ठीक है, तो एक सेंटेंस में याद रखना, कि एड़ा, बीमा चेतर की, इंसोरन सेक्टर की, बीमा चेतर की, सबसे बड़ी संस्ता है, सबसे बड़ी संस्ता, कई बार तो कुशन यही एक्जाम में आता, बीमा चेतर की, जो हम बीमा कराते हैं न, जैसा लाइसे से बीमा कराते हैं, ठीक है न, लाइसे मतलब, जीवन के सा जाए भविष्य को सिकोर करने के लिए तो कुछ एकॉनोमिकली मदद मिल जाती है आर्थिक रूप से परिवार को ठीक है जैसे दुरगटना हो जाती है तो भीमा कराते है तो धान देना भीमा चत्त के सबसब बड़ी संस्था यही है जितनी भीमा कमपनिय होती है सरकारी प्र निन्यान में अधिनियम आया था भीमा विनियमक विकास प्राधिकरन एक्ट कब पारित हो था उन्निस्तो निन्यान में उसके तैथी इसकी स्थाफ ने सन दोजार में की गई थी ठीक है और इसका मुख्याले मैं आपको बताई दिया मुख्याले कहां पर हैड़क्वाटर ह है भी माल कि अधरावाद प्रारम में पहले हलाकि इसका मुख्याले दिली में भी था परन्तु वरतमान में इसका मुख्याले कहां पर है हड़ाबाद तेलंगाना ठीक है तो याद रखना यह भीमा चेत्र की सबसे बड़ी अथ्रोटिया संस्था है या एजन सी ए क्या यह यह आतना कहना यह सबस्ता होला तेक में आपकार से करें लिए लिय क्सा पूछा एजन्शी पुछा वी में अीवी driven दिगंjat टीक है यह सबसे बड़ी company है सरकारी सबसे बड़ी बीमा चेतर की company पब्लिक सेक्टर की ठीक है इसकी स्थापना कभ विए हिए आज एक सितंबर एक सितंबर उन्नेश्टोच पन को इसकी स्थापना वह गजाती और ऐसको मुक्च्हयल एम उंबाई मैं है इसका ? LIC सरकारी चेत्र की भीमा कमपनियों में सबसे बड़ी कमपनी है ठीक है जिसकी स्थापना 1956 में होई थी मुख्यल्य उसका मुंबई में है इड़ा और LIC के बारे में हुई अगला देखो नेस्ट कुश्चन देखेंगे हम आज का जो चोथा कुश्चन है है- है- व्जिद्वी का मुख्यल्य कहां है शिद्वी यह मुख्यल्य और पूछा जाता और क्योंकि उत्तर प्रदेश मैंने इसका मुख्यल्य उत्तर प्रदेश किसी एक शेर में है itel उतल पु ये हो मुंबई नई दिल्ली लखना और हैजराबाद तो आप क्लू मैंने दे दिया आपको समझगे हो गया आप ओप्शन C राइट आंसर सिडवी सिडवी जो बैंक है भारते है फुल फॉर्म में इसको बोले भारते लगू उद्धोगिक उद्धोगिक विकास बैंक विकास बैंक ठीक है इस्मोल इंडेस्टियल डेवलप्मेंट बैंक उफ इंडिया इस्मोल इंडेस्टियल डेवलप्मेंट बैंक उफ इंडिया इस्मोल इंडेस्टियल डेवलप्मेंट बैंक उफ इंडिया इस्मोल इंडेस्टियल डेवलप्मेंट बैंक कि यह इसकी क्या है फुल्फॉर्म है इस्थापना की बात करें अगर हम तो 1990 में इसकी इस्थापना करी गई थी ठीक है है हेड़ क्वाटर यहां पर आईगा आपका हैड़ काहा है लखनव ठीक है और साय एस रमन इसके वर्तमान में अध्यक्ष भी है ठीक है याद रखना ए मध्यम तो अध्यों के लिए के लिए इन देता है कौन इस्थी बेंग अध्यव धरश्रकार की मुदरा योजना ठीक है मुदरा योजना मैं जो मैंशिय वह कौन सा बैंक दीक है तो इसको भी आप याद कर लेना इसको देखो मुंबई में कौन-कौन-कौन से बैंक है नवाड भी मूंबई मैं हो गया था ठीक है और अर्वीय पी मुंबई में था नृदिली में PNCGO मुंख्याल में हें ठीक है है हीदराबाद में धी एड़ा का बताया है हीदराबाद में एक और याद रखना संस्थान संस्थान राष्टे इसको अगला कुश्चन देखते हैं फिर हम भारत में सबप्रतम राष्टे आयका नुमान किसे ने लगाया था ठीक है क्योंकि इथियास में भी यह कुछछन आता यहां पर भी पूछा गया बहुत नॉर्माल अंसर है इसका पहला अप्शन दिया दादा भाई नौरो जी जवालाल नहरू श्रीमन नारायन अगरवाल औ यहां नहीं 1860-68 में ठीक न सबप्रतम राष्टे आयका नुमान लगाया था उस समय रृति व्यक्ती व्यक्ती वारसी काय कितनी बताई थी मात्र 20 रुपे उस समय कितनी थी 20 रुपे ठीक है ना 20 रुपे बताई थी किसने दादा भाई नौरो जी ने तो यहाद रखना दा नवरुजी को क्या बोलते हैं, Grand Old Man of India, क्या बोलते हैं, Grand Old Man of India बोलते हैं इनको, ठीक है, और इनोंने ही, सब प्रतम ये बताया था कि भारत का धन भारत से भारत से भारत किस प्रकार जा रहा, यानि धन का निसकासन कैसे हो रहा, तो धन के निसकासन, या निर्गमन, का प्रति-पाद में किया था, इसको क्या बोलते हैं? The Theory of Dranwellth, the theory of Dranwellth, the theory of Dranwellth, या ड्रैन वेल्थ की थोरी किसने दीती तो आंसर भी का दो गए दादा भाई नौरोजी ठीक है नोट करें फिर अन्ने विकलब आपक थर्चा करेंगे देखो इकोनोमिक से जुड़ा हुआ जवाला लेहरु से भी सम्मधित एक सवाल आता बहुत इंपोटेंट सवाल बार बार पुछा जाता जब कांग्रेश का उन्निस और तिसमें हरीपुरा दीवेशन चला था हनो वाई速 कासा दीवेशन हरीव हरीव डbirजागा है गुजराट बंठीक तर जवाला लेहरु सैं पर उननिस्टे भी मैं हरीवेशन हरीवेशन चला था पिक है इसके अद्धाश कौन थे स्वास्चंद्र बोस स्वास्चंद्र बोस तो उस समय कांग्रेस के अंदर या कांग्रेस के सदस्चों ने राष्ट्य प्लानिंग कमेटी राष्ट्य प्लानिंग कमेटी कि भारत के अर्थवस्ता के लिए क्या प्लानिंग करनी है क्या योजना बनानी है जिसको नैशनल प्लानिंग कमेटी भी बोलते हैं उसका गठन करा गया था उसके अध्यक्ष जवालल नहरू ही थे जवाहर लाल नहरू, अध्यक्ष कौन थे, नहरू, जवाल लाल नहरू, यह कुश्चन कई बार आया, कन्फूज होता थे हैं बच्चे, जब पूछा जाता है सवाल, कि 1938 में कांग्रेस के हरीपुरा अधिवेशन में जो नैशनल प्लानिंग कमेटी का अठन हुओ, उसके जवालाल नहरू, और उस अधिवेशन के अधिशन के अधिशन के इसने करी, स्वाश्चंद्र, भोसने, ठीक है, अगर हम स्रीमन नारायन अगरवाल की बात करें, तो इन्होंने इंडियन एक से संबंदि जो योजनाओं में एक योजना दी ती गांधिवादी योजना, यह मैं विश्वेश रहया, भारते अर्थवरस्था की प्लानिंग करने वाले पहले बैखती थे, इन्होंने पुस्तक लिखिती, प्लान्ड एकोनोमी फोर इंडिया, ठीक ना, भारत के लिए नियोजित विकास, यह इन्होंने पुस्तक लिखिती, तो यह आज की क्लास के इनका पांच इंपोडेंट क्ष्चन थे, इनका मतलब पांच से यह नहीं था, यह पांच ही कुश्चन है, इसमें मैंने फी पांच टोफिक कवरें ऐसा मानना, ठीक है, तो इनको नौट करना अच्छे से तैयार करना, और इनका लाब मिले तो जरूर मिलेगा इनका लाब, ठीक है, और इस सीरीज के बारे में आपकी क्या रहा है, उसा कमेंट बॉक्स में लिखना, ठीक है, और साथ ही साथ चैनल को सस्क्राइब करो, ज्यादे से ज्यादे से शेयर करो, और जो भी सुजाब हो, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, धन्यवाद, थैंक्यू वेरी म पुरीज सोन्हकुी.